झारखंड में आईएनडीआई अलायंस में अब तक सीटों का बंटवारा कैसे हुआ ये तो सार्वजनिक नहीं हुआ, पर सहयोगियों की ओर से प्रत्याशी फाइनल किए जा रहे हैं। आखिर ये क्या खेल चल रहा है, देखिए रिपोर्ट।
झारखंड में सीटों का मुद्दा तो नहीं सुलझा, पर पार्टियों ने कुछ सीटों पर उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी। बिहार की तरह आरजेडी ने पलामू से ममता भुइयां को सिंबल भी बांट दिया। वो हाल ही में बीजेपी छोड़कर आरजेडी में शामिल हुई थी। हालांकि इंडिया गठबंधन की ओर से इसकी आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। आरजेडी के नेता और कार्यकर्ता ममता भुइयां के नामांकन की तैयारी में जुट गए हैं। ममता भुइयां झारखंड के पूर्व मंत्री और जुगसलाई के पूर्व विधायक दुलाल भुइयां के भाई बलदेव भुइयां की पत्नी हैं। पलामू में ममता भुइयां के सामने बीजेपी प्रत्याशी और पूर्व डीजीपी बीडी राम होंगे। हालांकि इंडिया गठबंधन में पलामू और चतरा को लेकर पेंच फंसा हुआ है। आरजेडी इन दोनों सीटों पर दावा कर रही है। वहीं कांग्रेस गठबंधन में एक ही सीट देने के लिए अड़ी है। आरजेडी अब चतरा को लेकर जोर लगाएगी। आरजेडी ने बीजेपी से आए पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष गिरिनाथ सिंह की घर वापसी कराई है। गिरिनाथ सिंह के शामिल होने के बाद चतरा से प्रत्याशी बनाए जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। उधर झारखंड राष्ट्रीय जनता दल ने राज्य में अब तीन सीटों पर चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है। इस सिलसिले में गढ़वा सहित दूसरे जिलों के नेता और कार्यकर्ता पटना पहुंचे, जहां पार्टी नेताओं के साथ उनकी बैठक हुई। गढ़वा जिला राजद अध्यक्ष सूरज सिंह ने कहा कि चतरा और पलामू राजद की परंपरागत सीटें हैं, लिहाजा इन सीटों पर राजद का उम्मीदवार हो। सूरज सिंह ने कहा कि झारखंड में पार्टी का संगठन काफी मजबूत है।
नेता प्रतिपक्ष युवाओं के चहेता आदरणीय श्री तेजस्वी यादव जी से कि हम लोग कार्यकर्ताओं की भावना का ध्यान रखते हुए पार्टी दो सीटों पर चुनाव झारखंड में जरूर लड़ाए।
कौन कौन सा है?
चतरा और पलामू।
चतरा में उम्मीदवार कौन है आपका?
चतरा में हम लोग के उम्मीदवार है झारखंड के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे गिरिनाथ सिंह जी, नेता सदन रहे हैं, वहाँ बिहार सरकार में मंत्री रहे हैं, झारखंड सरकार में मंत्री रहे हैं, काफ़ी लोकप्रिय हैं चतरा में। तो हम लोग चाहते हैं कि जो जमीनी जो जुड़े नेता हैं, सभी कार्यकर्ताओं का मान सम्मान देने का काम करते हैं, उनको पार्टी चुनाव लड़ाए चतरा से।
और पलामू से?
loksabha chunav के लिए बीजेपी ने तेरह सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। एक सीट पर सहयोगी आजसू चुनाव लड़ेगा। वहीं अब तक कांग्रेस ने तीन सीटों पर और दो सीटों पर जेएमएम ने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। चुनाव को लेकर रांची में जेएमएम कार्यालय में महत्वपूर्ण बैठक भी हुई। पूर्व सीएम hemantsoren की पत्नी kalpnasoren ने पार्टी नेताओं के साथ बैठक की। दरअसल आगामी इक्कीस अप्रैल को प्रभात तारा मैदान में जेएमएम उलगुलान रैली करने जा रहा है, जिसको लेकर kalpnasoren कई जिलों से आए कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की।
बस यही मेरा कहना था कि आप इस रैली को मजबूती के साथ सारे के सारे हमारे गठबंधन के जितने लोग हैं, आज पार्टी के यहाँ पे लोग जितने आए हैं, सभी से यही दरख्वास्त किया कि बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिए। और हमारे हेमंत जी हेमंत जी का जो सपना रहा था, जिसको बीच में बाधित किया गया है, उस चीज को हम उलगुलान के साथ में आगे बढ़ करके पूरे झारखंड राज्य, पूरे देश को बताएंगे कि केंद्र सरकार किस तरीके से झारखंड के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। संवैधानिक पद पे बैठे हुए हमारे हेमंत जी को भी जेल में डाला, इन्होंने दिल्ली के केजरीवाल जी को भी जेल में डाला है। तो ये उलगुलान है और इंडिया गठबंधन की इस रैली को किस तरीके से मजबूती दी जाए, इस पर में ही बातचीत हुई है।
बैठकों का दौर कांग्रेस में भी चला। प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर सहित कई वरिष्ठ नेताओं ने चुनाव पर मंथन किया। बैठक में झारखंड के सभी चौदह लोकसभा क्षेत्रों के प्रभारी, जिलाध्यक्ष, जिला प्रभारी, प्रदेश प्रवक्ता, झारखंड वार रूम इंचार्ज शामिल हुए। प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने इस दौरान सभी जिला अध्यक्षों और प्रभारी के साथ क्षेत्रवार विस्तृत रिपोर्ट ली।
झारखंड को लेकर टिकटों का ऐलान तो हुआ भी है, करीब तीन सीटों पर तो हमारा ऐलान पहले से ही हो चुका है। और चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इस बार इतने फेजेस में चुनाव लगा दिया, इतने मतलब इसमें ग्रुप्स में, तो उस वजह से इकट्ठे सारे लोगों का अनाउंस करना वो भी मतलब लगता नहीं था। इसलिए चौथे फेज से यहाँ पर चुनाव हमारा शुरू हो रहा है, पांचवें, छठे, सातवें तक फोर फेजेस में। तो जैसे फेजेस नज़दीक आएंगे वैसे हमारे बाकी फेजेस के कैंडिडेचर का ऐलान भी होगा।
निश्चित तौर पे हम लड़ते रहे हैं और वहाँ चुनाव लड़ने के लिए हम पिछले सालों से तैयारी कर रहे हैं।
ये, ये अचानक रामटहल चौधरी ने कहा है कि यदि उन्हें टिकट नहीं मिलेगा तो मैं समर्थन नहीं करूंगा पार्टी।
अब ये चौधरी जी हमारे बड़े अच्छे मित्र हैं और उन्होंने जितना मन से पार्टी ज्वाइन किया है, उनको क्या प्रॉमिस हुआ था और क्या नहीं हुआ था इससे हम वाकिफ नहीं हैं। लेकिन चौधरी जी हम लोग मित्र हैं और मित्र लोग चुनाव आते आते सब साथ हो जाता है, इतना विश्वास है।
झारखंड की चौदह सीटों पर चार फेज में चुनाव होंगे। पिछले चुनाव में ग्यारह सीटों पर बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, जबकि एक सीट पर सहयोगी आजसू को जीत मिली थी। वहीं जेएमएम और कांग्रेस के खाते में एक एक सीट आई थी। हालांकि कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा बाद में बीजेपी में शामिल हो गईं। इस बार बीजेपी ने सभी चौदह सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है, जबकि गठबंधन ने भी पूरा जोर लगा दिया है। यानी कुल मिलाकर चुनावी लड़ाई अब दिलचस्प हो गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, kashish news.